Hello everyone, welcome to love your look. आज मैं आप लोग को ये वाली साड़ी पहन के दिखाने वाली हूँ जो कि Net की है। ये प्योर Net भी नहीं है, ये थोड़ी सी Net से मोटी है लेकिन ट्रांसपेरेंट है। सो, मैं इस साड़ी को drape करके आप लोगों को दिखाने वाली हूँ। जब भी आप ट्रांसपेरेंट साड़ी पहनते हैं तो पेटीकोट का नाड़ा बीचों बीच बांधे, राइट या लेफ़्ट में आपको नहीं बांधना है। कोई भी हल्की साड़ी पहनते हैं जो कि ट्रांसपेरेंट है या फिर Net वाली साड़ी, आपको नाड़ा हमेशा बीचों बीच ही बांधना है। ओके, चलो अभी आपको बताती हूँ फर्स्ट राउंड के टकिंग के बारे में। जब भी आप फर्स्ट राउंड टक करते हैं तो इसको बिल्कुल टाइटली और नीट एंड क्लीन टक करना है। और हाई हील्स अगर आपको वेयर करने हैं, स्लीपर्स वेयर करने हैं तो आप उसको पहनने के बाद ही साड़ी drape करना शुरू करिए। हमेशा साड़ी फ्लोर टच ही पहनना है। तो यहाँ पे मैंने पल्लू पीछे से घुमा के अपने लेफ़्ट साइड की तरफ ले आई हूँ, यानी कि लेफ़्ट शोल्डर की तरफ। हमेशा मैं पल्लू लेफ़्ट हैंड से बनाती हूँ, लेकिन आज मैं आपको राइट हैंड से बना के दिखाने वाली हूँ। मेरा ये पहला वीडियो है जिसमें मैं राइट हैंड से अपनी प्लीट्स बनाने वाली हूँ। सो इस तरह से मैंने जितना चौड़ा फर्स्ट प्लीट्स मुझे लेना है उतना मैंने ले लिया है। बाकी फर्स्ट प्लीट्स के अकॉर्डिंग थोड़ा और पतला और सारा प्लीट्स लेंगे। जो ऊपर का प्लीट्स है वो सारे प्लीट्स से थोड़ा सा चौड़ा रहेगा। सो इस तरीके से मैं यहाँ पे प्लीटिंग कर रही हूँ। तो मेरी एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने मुझसे कहा था कि वो राइट हैंड से बनाती हैं प्लीट्स, तो मैं हमेशा वीडियो में लेफ़्ट हैंड से बताती हूँ, इसीलिए मैंने आज राइट हैंड से आप लोग को बताया हुआ है राइट हैंड से अपने प्लीट्स को कैसे मैनेज करें। सो यहाँ पे इसको हल्का सा झटक देंगे सारे प्लीट्स बनाने के बाद। झटकने के बाद एक एक प्लीट्स को ऐसे झटक झटक के पकड़ेंगे तो सामने नेक्स्ट प्लीट्स जो है वो खुद ही आ जाएगा, आप लोगों को नज़र आएगा। इस तरीके से उसको अरेंज करके अपने शोल्डर पर रख लेना है। अभी मेरा दोनों हाथ फ्री हो गया है, मैं अपने हिसाब से अपने प्लीट्स को अरेंज कर लूँगी। इस तरह से आप अगर अपने थोड़ा सा प्लीट्स पकड़ के अपने शोल्डर पर रख लीजिए, उसके बाद अपने दोनों हाथों से प्लीट्स अरेंज कर सकते हैं। सो पल्लू की लंबाई आपको जितना पसंद है आप उतना ले सकते हैं, वैसे घुटने से नीचे हमेशा लेना। इसके बाद मैंने सेफ़्टी पिन लगा लिया है अपने लेफ़्ट शोल्डर पे। आ, इस तरीके से पीछे से अपने पल्लू को मैंने घुमाया। घुमाने के बाद मैं इसको सेट कर रही हूँ। कई बार होता है घुमाने टाइम ये ख़राब हो जाता है अगर पहले से इसको सेट करके रखे, इसलिए मैंने पीछे से इस बॉर्डर को पकड़ के उसके बाद सामने के प्लीट्स को सेट किया है। आप देख सकते हैं एक एक प्लीट सामने से आपको नज़र आ रहा होगा। सो, जब भी आप साड़ी drape करते हैं तो कोशिश करिए कि फ्रंट प्लीट्स से पहले आप पल्लू के प्लीट्स बनाइए, जिससे कि जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक रहेगी आप उसको अच्छे से एडजस्ट कर पाएंगे। जो भी बिगनर्स हैं ये उनके लिए है। तो चलिए अब आते हैं सामने के प्लीट्स बनाने टाइम। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बहुत सारे लोग सेफ़्टी पिन लगाते हैं। आप हर फैब्रिक के साड़ी में लगा सकते हो, लेकिन Net की साड़ी में ऐसा मत कीजिएगा। या तो आप एक एक हाथ साड़ी ऐसे मेजर करके आप छोड़ सकते हैं, ये वाला ट्रिक अपना सकते हैं, जैसा कि मैं हर वीडियो में आप लोग को बताती हूँ। या फिर अगर आपको सेफ़्टी पिन लगाना ही है तो आप यहाँ पे लगाएँ, कमर के पास। यहाँ पे आपको ये कमर पे जो है पेटीकोट और अपने इस वाले बॉर्डर को लेते हुए अंदर से लगा सकते हैं। इससे आपकी साड़ी फटने के चांसेस बहुत कम रहते हैं।
सो इस तरीके से आप अंदर से सेफ़्टी पिन लगाएँ और ये टाइट फिटिंग भी आपको साड़ी ड्रेप करवाएगा, आप देख सकते हैं अभी। तो <laughs> इस वीडियो में मैंने जैसे कि बताया कि मैं राइट हैंड से ही प्लीट्स बनाऊँगी तो राइट हैंड से मैंने फ़र्स्ट प्लीट्स बना लिया है। जो सबसे ऊपर का प्लीट्स है वो सबसे चौड़ा रहेगा, इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा ज़्यादा चौड़ा लिया है। बाकी सारे प्लीट्स उसके अकॉर्डिंग थोड़े से पतले रहेंगे। सो इस तरीके से जो भी बिगनर्स है जिनको राइट हैंड से साड़ी पहनना होता है वो इस तरीके से अपनी साड़ी ड्रेप कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो आप देख सकते हैं एक एक प्लीट्स कितने अच्छे से ये उभर के आ रहा है और एक साइड बहुत ही टाइट फिटिंग साड़ी ड्रेप होगी, आप अभी देखेंगे। तो सारे प्लीट्स अभी लगभग बन चुके हैं और इसके बाद अपने सारे प्लेट्स को इस तरह से पकड़ लेंगे। ऊपर का प्लेट्स आप ध्यान रखिए, सारे प्लेट्स के अकॉर्डिंग थोड़ा सा और चौड़ा होना चाहिए। अगर आपको पतला लगता है तो आप दो प्लेट्स खोल के एक प्लेट्स बना सकते हैं। इसके बाद ऊपर का प्लेट्स मैंने हटा के अंदर के सारे प्लेट्स को खींच लिया है ऊपर की तरफ, है ना। इस तरीके से क्या होता है, जब आप चलते हैं तो आपके नीचे की प्लेट्स नहीं दिखती है, यानी कि फॉल भी नहीं दिखता है। सो इस तरीके से बनाने के बाद एक एक प्लेट्स को आपको अच्छे से अरेंज करना है टक करने से पहले। तो यहाँ पे इस साड़ी में बहुत सारे प्लीट्स बने हैं क्योंकि इस साड़ी का ब्लाउज़ मैंने निकाला नहीं है, इसलिए बहुत सारे प्लीट्स बने हुए हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं। इसके बाद कमर पे जो मैंने क्रॉस इस तरीके से बॉर्डर ले आया हुआ था उसको थोड़ा सा नीचे की तरफ करेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगा। यहाँ पे जो छोटे छोटे दो तीन प्लीट्स बन जाते हैं, इस तरीके से आपको सेट करना है। उसके बाद जहाँ से आपको टक करना है वहाँ से आप सारे प्लीट्स को एक बार पकड़ लीजिए। उसके बाद अपने बेली बटन के सामने इसको टक कर लीजिए। आपको बेली बटन के सामने टक करना है या फिर आप थोड़ा सा राइट जाके टक कर सकते हैं। लेफ़्ट की साइड तो बिल्कुल भी टक मत करना, नहीं तो आप चलोगे तो आपकी साड़ी अच्छी नहीं लगेगी। और जब भी आप टक करते हैं तो एक ही जगह पे ऐसे मोटा सा ना टक करें, उसको थोड़ा सा अंदर की तरफ प्लीट्स को अपने स्प्रेड कर लीजिए और बहुत ही नीट एंड क्लीन टक करिए। इस तरीके से आप देख सकते हैं। ये रही मेरी फाइनल साड़ी ड्रेपिंग। सिर्फ दो सेफ्टी पिन से मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से साड़ी ड्रेप करना बताया हुआ है। Net की साड़ी आप चाहे तो ओपन पल्लू भी कर सकते हैं, बट जिनको प्लीट्स बनाना है उनके लिए ये वीडियो है। सो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना। अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। चलिए मिलती हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।